वाट्सब गाइज मेरा नमें इशान और स्वागाइट आप सभी का हमारे चैनल पे एक बार फिर से दोस्तों इस वीडियो में आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ शे ऐसी अप्लिकेशन के बारे में जो आपके मुबाइल डिटा के लिए तो बहुत हानिगा रहे हैं बहुत दिंजरस है लेकिन उसी के साथ है दोस्तों जो आपके सोशल मेरे नेट्वरक इंग loro के अपर पर लीजुक स्टों बीर小 ऑफ दर के उस वाला जाओट गाने आपके दोस्तों सबसे पहली बात तो मैं आपको यह बता देता हूँ कि यह जो भी SS Media Networking Websites है जैसे के Facebook है, Twitter है, Instagram है दोस्तों यह जो इना क्लेम करती है कि यह बहुत जादा protected website है, बहुत अच्छी security है लेकिन आप सभी को मालूम है दोस्तों कि obviously यह कोई protected नहीं है एक बार अगर आपकी information किसी website पे गई, then it is not protected अब सबसे पहली बात अगर मैं इसका एक example दूँगा तो सबसे पहले तो खुद Facebook के owner नहीं अपनी website पे से पता नहीं 50 million data शायद सेल कर दिया था कोई third party applications को और उसके बाद में फिर वो मीडिया में आएक उसके बाद में मीडिया में आने के बाद में उसने माफी भी मांगी थी दूसरे incident अगर मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कि Facebook के ओपर काफी सारे जो हैना यह problems हो चुकिया है काफी सारे इशू हो चुकिया अकाउंट्स हैक होने के जैसे के सबसे पहले जो ना टोटल 50 million अकाउंट्स Facebook के ओपर से हैक होए थे और obviously Facebook के owners को इसके बार में कुछ भी नहीं मानूंगा और उनके पास में कुछ का डेटा है दोस्तो इस वीडियो में मैं आप से बात करूंगा च्छे ऐसी अप्लिकेशन के बारे में जो आपके मुबाइल के डेटा को तो obviously still करती है लेकिन साथी साथ में यहां पर जा जा पर आपका अकाउंट है इनके भी information को जो है ना वो कि मुबाइल में options है कि आप वहाँ से खुद अपना मुबाइल का flash on कर सकते है तो आपको obviously flashlight की जहुरत नहीं है दोस्तो जो तीसरी application है वो है पेरमिस अरबे pro ऐसे करके कुछ इस application का नाम है अब यह application जो है न दोस्तो वह Arabic जबान में तो obviously आप मुझसे कहेंगे कि Arabic जबान की applications को तू हिंदी में क्यों include कर रहा है तो दोस्तो मैं आपको यह चीज़ यह बता देता हूं कि अगर आपको यह ऐसी third party application download करते हैं उसमें अगर malware है तो यह सब applications वो automatically आपने phone में download कर देता और फिर आपको पता भी नहीं लगता है तो इसलिए मैं आपको नाम बता रहा हूं ताकि अगर आपके phone में सब applications download हो तो आप उसको right now uninstall कर दें तो यह कुछ Arabic language में applications है तो दोस्तों यह भी जो है न एक malware application है इसके बाद में दोस्तों जो है न एक Windows stimulator application है अब यह application क्लेम करती है कि आपके mobile को वो Windows 7 जैसा बना देगी तो यह भी एक application है और जो चौती application है वो है Windows 7 launcher अब दो तो launchers तो आपको मालूम ही है और Android में obviously launchers बहुत ज्यादा बदनाम है सिर्फ malware के लिए जो भी launchers आप download करेंगे end number of malware जो है आपके mobile में आते और उसके बाद में obviously आपका data बे लिक होता है तो यह भी launches है और finally जो छटी application है वो है Flappy Bird Flappy Bird जो नो दोस्तों यह भी एक mini game है obviously तो दोस्तों यह total 6 applications है जो obviously आपके data को leak करती है और hackers के server पर पहुचाती है अब दोस्तों यह होता कैसा है कि जब भी आप इन applications को download करेंगे मतब इन में से कोई भी application को download करेंगे और उसको open करेंगे तो सबसे पहले वो check करता है है आपकी connectivity आपका signal तो दोस्तों अगर आपके mobile में internet है तो सबसे पहले वो internet से connect करता है और उसके बाद में एक cloud streaming service है उसके तो connect करता है वो hacker के server से और उसके बाद में जो application है वो hacker के server से connect हो जाती है और आपका data भी hacker की server की तरफ जाता रहता है अब दोस्तों यहां पर आप सोचेंगे कि कौन-कौन सा data जो मेरा compromise होता है तो दोस्तों अगर मैं आपके mobile में बात करूंगा तो obviously आपके call logs जाते हैं आपकी call recordings जाती है आपके आपके contact भी जाते हैं प्लस जो आपने messages की हैं जो messages है जो inbox में वो भी दोस्तों hackers के server के उपर जाते हैं जो भी दोस्तों कैसे होता कि जैसी यह malware वाली application hacker के server पर connect करती है थो hackers जो है ना वहांसे command देते हैं कोई चीस को और उसके बात में जो है ना जिस चीस के लिए वो लो लो छीज क्रेंगे जो बी चीस को hack करने के server पर चले जाती है मालने जगार आपने वो लोग ने आपके contact को hecker के लिए command दिया तो contact आपको पता भी नहीं लगता है और इसी तरीके तो दूस्तों यह चीज़ एफेक्ट करती है आपके सोशल मीडिया नेट्वरकिंग अकाउंट्स को भी क्योंकि वह आपके मोबाल में रहते हैं और इसली एकसेसिबल भी रहते हैं जैसे कि फेस्बुक का अकाउंट होगा इंस उसके बाद में वह फेक फेस्बुक का पेज और फेक गूगल का पेज जो आना वह पॉप अप होता है और उसके दूरु जो आना वह आपके प्रोफाइल की पूरी डीटेल को एकसेस कर सकते हैं तो दोस्तों यह है पूरा तरीका और इस तरीके से जो आना है आपके मोबाइल में तो इसको अभी कभी इंस्टॉल कर दीजिए और उसके बाद में आगे ध्यान रखिएगा कि इसको आप दुबारा डाउनलोड नहीं करें तो दोस्तों कैसी लेगी आपको यह मेरी वीडियो की इंफरमेशन क्या थैंक्यू बोलना चाहते है नहीं नही और आप हमें ज़रूर बताइए कि आपको जो नहीं वीडियो कैसी लेगी और आपकी नजर में अगर कोई ऐसी आप्लिकेशन है तो आप प्लीज कमेंट स्कॉल में बताइए ताकि दूसरों को भी जो नहीं उससे आसानी होगी बच के रहने के लिए तो चले दोस्तों फिर और इंशाला मैं आपसे मिलूंगा अपने अगले वीडियो में जैहिन